इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. ग्लिजन हस साथ मिली ग्राम टैबलेट एक दवा है जिसका इस्तेमाल वयसकों में टाइब दो डाइबिटीज मेलिटिस के इलाज के लिए किया जाता है. यह सलफोनल और या नामक दवाओं के समूह से समबंधित है जो डाइबिटीज के मरीजों में बलड शुगर नियंतरित करने में मदद करती है. यह किड्नी की क्षती और अंधेपन जैसी डाइबिटीज की गंभीर समस्याओं को रोकने में मदद करता है. ग्लिजिन हस साथ मिलिग्राम टैबिट को अकेले या अन्य दवाओं के साथ लेने की सलाह दी जा सकती है. इसे भोजन के साथ लिया जाना चाहिए. अधिक्तम लाव प्राप्त करने के लिए इसे हर रोज एक नियमित रूप से एक ही समय पर लें. आपका डॉक्टर टै करेगा कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर इसके प्रभाव के अनुसार बदला जा सकता है. अगर आप अच्छा महसूस कर रहे हैं या आपके बलड शुगर का स्तर नियंत्रित है तो भी इस दवा का सेवन करते रहें. अगर आप इसे डॉक्टर से परामर्ष किये बिना लेना बंद करते हैं तो आपके बलड शुगर का स्तर बढ़ सकता है और आपको किड्नी का नुकसान, अंधापन, नसों से समबंधित समस्याएं और अंगों को खोने का जोखिम रहता है. याद रखे कि यह दवा, इलाज का केवल एक हिस्सा है जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार, स्वस्थाहार और नियमित व्यायाम भी शामिल होना चाहिए. आपकी जीवनशेली डायबेटीज को नियंतरत करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है. इस दवा को लेने के सबसे आम साइड इफेक्ट्स में अपच और पेट खराब होना शामिल है. इससे बलड ग्लुकोज का स्तर भी कम हो सकता है. यानि की हाइपोग्लाइसीमिया. सुनिश्चित करें कि आप लो बलड ग्लुकोज लेवल के लक्षनों जैसे कि पसीना आना, चक्कर आना, सिर्दर्द और कपकपी को पहचानते हैं और इससे निपटना जानते हैं. इसकी रोकथाम के लिए हमेशा नियमित रूप से भोजन करना और ग्लुकोज का तेजी से काम करने वाला स्रोच जैसे कि शुगर वाले खादेपदार्थ या फलों का जूस अपने साथ रखना जरूरी है. शराब पीने से आपका बलड शुगर के स्तर में कमी का जोखिम भी बढ़ सकता है और इसलिए इस से बचना चाहिए. इस दवा से कुछ लोगों का वजन हिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए. आपके बलड शुगर लेवल की नियमित रूप से जांच होनी चाहिए और आपके डॉक्टर आपके बलड सेल काउंट और लिव फंक्शन की निगरानी के लिए बलड टेस्ट की सलाह भी दे सकते है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद